सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। मेरा नाम Priyanshu Gupta है। Welcome to Priyanshu vlogs live YouTube channel. तो I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की जो इन्फॉर्मेशन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो Uber Eats करते हैं तो मैं उन्हें बता देना चाहता हूँ, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आप ये ना सोचना कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अर्न करोगे और आपका बेनिफिट ही बेनिफिट होगा, क्योंकि क्या इसमें होता है, इसके मैं advantages and disadvantages of Uber Eats मैं बता देता हूँ कि आप जो Uber करते हो उसके एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है। फॉर एग्जांपल कोई नया पर्सन आता है, उसको जॉब नहीं मिलती है, वो सोचता है चलो कार <laughs> साइकिल ले लेते हैं, साइकिल पे हम Uber कर लेंगे। बहुत बढ़िया बात है, Uber करो, और मैं भी मोटिवेट करता हूँ सभी को कि Uber करो। लेकिन प्लस इसका ध्यान रखना कि अगर आपकी अर्निंग जो होती है ज़्यादा होती है, ठीक है, होने लग जाती है, तो आपको 13% टैक्स देना पड़ता है। Uber जो है टैक्स कट करके आपको पैसे नहीं देती है, ठीक है। Uber जैसे हम सिन पे काम करते हैं, फॉर एग्जांपल हमने सोशल इंश्योरेंस नंबर पे काम किया, ठीक है, किसी एम्प्लॉयर ने हमें पेरोल दिया, तो वो पेरोल में जो पे आती है उसमें टैक्स डिडक्शन होता है ऑटोमेटिकली। फिर जब हम टैक्स फाइल करते हैं तब हमें T4 form जो मिलता है वो एम्प्लॉयमेंट फॉर्म होता है। T4 form बहुत ज़रूरी होता है टैक्स फाइल करने के लिए। तो हम जब टैक्स फाइल करते हैं उसका हमें रिटर्न आता है T4 form का, ठीक है। तो होता क्या, Uber वाले केस में क्या होता है, आपको टैक्स फाइल करना पड़ता है Uber का भी। तो Uber का टैक्स फाइल करने में क्या होता है कि आपको सबसे पहले एक्सपेंसेस शो करने होते हैं कि Uber Eats में जो आप टैक्स फाइल करोगे, दो टाइप के आप टैक्स फाइल करोगे। फॉर एग्जांपल एक जो है फीस आपने भरी है उसका टैक्स फाइल करोगे, और Uber Eats का आप सेपरेट टैक्स फाइल करोगे। आप कहाँ से फाइल करवा सकते हो, यहाँ पे बहुत सारे फ्री क्लिनिक्स होते हैं, तो वो आपको प्रोवाइड कर देते हैं कि आप टैक्स फ्री में फ़ाइल कर सकते हो, ठीक है। तो क्या होता है कि आपको टैक्स देना पड़ता है। फॉर एग्जांपल कोई बंदा है Uber बहुत मेहनत कर रहा है, बहुत मेहनत से पैसे कमा रहा है, ठीक है, एंड में उसको टैक्स देना पड़ेगा उसका, ठीक है। तो डिसएडवांटेज तो बहुत छोटी सी थी कि आपको टैक्स देना पड़ेगा अगर आपकी अर्निंग है तो, मतलब कम से कम इसका 13% टैक्स देना पड़ता है आपकी अर्निंग का। फॉर एग्जांपल एक बंदे ने साल भर Uber ही किया, कोई और काम नहीं किया, सिन पे कमा रहा है, चलो ठीक है, $25 आवर या $20 आवर कमा रहा है, ठीक है, मतलब $400 हफ्ते का कमा रहा है और $1600 उसको आ रहा है, लेकिन उसमें जो 13% है उसको टैक्स देना पड़ेगा in the end. For example उसकी अर्निंग होगी $8,000, $8,000 अगर उसकी अर्निंग हो जाती है पूरे साल की, तो 8,000 का मतलब उसको 900 से $1,000 टैक्स देना पड़ेगा गवर्नमेंट को, क्योंकि उसको टैक्स डिडक्ट होके नहीं आ रहा है, ठीक है। ये मैंने ऑलरेडी मेंशन कर दिया है। बात रही आप कहाँ से फाइल कर सकते हो टैक्स, आप फाइल कर सकते हो, मैंने एक वीडियो बनाई है, वो सिर्फ उन लोगों के लिए जिन्होंने Uber Eats वगैरह नहीं किया। अगर आपकी अर्निंग $100 के कम है तब आपको फाइल करने की कोई ज़रूरत नहीं है Uber Eats की, अदरवाइज़ आपको करने की ज़रूरत है। और ये इम्पॉर्टेंट थी वीडियो ताकि आपको नॉलेज होनी चाहिए कि अगर आप अर्निंग करते हो, जो Uber का सिस्टम है वो थोड़ा सा अलग है, ठीक है। और ये सिन पर है, ये सोशल इंश्योरेंस नंबर पे है। अगर कंपनी कहती है ना कि हम तो नहीं है, ये नहीं है, आपको विश्वास बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि ये सोशल इंश्योरेंस नंबर पे है, क्योंकि आपकी अकाउंट की ट्रांजैक्शंस होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इस पर मैटर करती हैं ये चीज़ें। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये सिन पर है, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि Uber Eats जो है, Uber Eats बहुत सारे बच्चे करते हैं साइकिल पे, और इसका एज ये है कि जो कार में करते हैं वो अपना एक्सपेंसेस शो कर सकते हैं कि उन्होंने कार में पेट्रोल डलवाया, इंटरनेट यूज़ किया, ये सारा एक्सपेंस करके वो थोड़ा सा टैक्स कम कर सकते हैं, लेकिन फुल उन्हें टैक्स से नहीं कम होगा। तो Uber Eats का तो यही है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप Uber Eats कर रहे हो तो अपना जब भी आप कमाई करो उसका 13% साइड पे रख दो, क्योंकि जब आप अगले साल Tax File करोगे आपको पैसे अरेंज ना करने पड़े कहीं से, आप पहले से ही प्रिपेयर्ड रहो और उन्हें दे दो पैसे, ठीक है। तो ये सारी वीडियो थी मेरी Uber Eats के ऊपर। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, इस पर वीडियोस आती रहेंगी, जितनी ज़्यादा मैं बनाऊंगा वीडियोस आती ही रहेंगी, ठीक है। I love you all, bye bye, take care, अपना ख्याल रखना, ठीक है, बाय बाय।